गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे संदेश लेखन। संदेश, बहुत बार आपने संदेश शब्द गानों में भी सुना होगा, हमारे Hindi फ़िल्मों के गानों में, जैसे संदेशे आते हैं, संदेशे जाते हैं और चिट्ठी न कोई संदेश। तो इस शब्द से तो आप बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। चलिए आज हम संदेश लेखन किसे कहते हैं, ये जान लेते हैं। संदेश यानी समाचार या कोई सूचना, जानकारी। संदेश का अर्थ होता है समाचार, सूचना या जानकारी। इंग्लिश में हम उसे मैसेज के नाम से जानते हैं और मैसेज तो आजकल व्हाट्सएप की दुनिया है, मोबाइल की दुनिया है, तो आप सभी जानते हैं कि मैसेज क्या होता है। हम अपनी बात को दूसरे तक पहुंचाते हैं, उसे मैसेज कहते हैं। मैसेज या संदेश भी कई प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के, अनौपचारिक संदेश और औपचारिक संदेश। जिस प्रकार पत्र में होता है अनौपचारिक पत्र और औपचारिक पत्र, इसी तरह से संदेश भी अनौपचारिक और औपचारिक होते हैं। अनौपचारिक संदेश वो होते हैं जो हम मित्रों या रिश्तेदारों को हम कोई संदेश भेजते हैं। जैसे आप व्हाट्सएप पर अधिकतर कभी किसी का जन्मदिन आ रहा है, कभी कोई गणतंत्र दिवस आ गया तो, या होली है, दिवाली है, तो हम अपने रिश्तेदारों को विश करते हैं, संदेश भेजते हैं, उनको शुभकामना संदेश भेजते हैं, तो वो कहलाता है हमारा अनौपचारिक संदेश, मित्रों या रिश्तेदारों को दिया जाने वाला संदेश। और औपचारिक संदेश हमारा होता है सार्वजनिक या अधिकारी, यानी जो हम अधिकारियों को संदेश देते हैं। जिस प्रकार हमने पत्र में पढ़ा था कि जब हम किसी अधिकारी को पत्र लिखते हैं तो हम औपचारिक पत्र कहलाता है वो, इसी तरह से वो संदेश या सूचना भी औपचारिक होती है। हमारे संदेश शुभकामना संदेश होते हैं, पर्व एवं त्योहारों पर दिए जाने वाले होते हैं संदेश, शोक संदेश होते हैं, व्यक्तिगत संदेश हो सकते हैं या सामाजिक संदेश हो सकते हैं। अब संदेश लिखते समय हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। एक तो संदेश जब भी हम लिखें बॉक्स बनाकर लिखें, बॉक्स के अंदर लिखा जाना चाहिए संदेश। और संदेश की शुरुआत में ऊपर, जब बॉक्स के अंदर ऊपर संदेश शब्द अवश्य लिखें और उसके बाद दिनेश ओ दिनांक लिखें। संदेश का कम शब्दों में, प्रभावशाली शब्दों में वर्णन करना चाहिए और लगभग 30 से 40 शब्दों में हम संदेश दे सकते हैं। अंत में संदेश लिखने वाले का नाम लिखा जाता है। चलिए अब हम कुछ उदाहरण देकर समझ लेते हैं संदेश लेखन किस प्रकार होता है।
ये देखिए, यहाँ जन्म दिवस पर शुभकामना संदेश दिया जाना है। माँ जो है पुत्र को अपने शुभकामना संदेश भेज रही है। तो देखिए, क्योंकि जन्म दिवस का है तो हम यहाँ छोटा सा कुछ मोमबत्ती या केक जो भी आप बना सकते हैं बना दीजिए। ज़्यादा हमें चित्रकारी नहीं करनी होती, सिर्फ छोटा सा कुछ। जन्म दिवस पर शुभकामना संदेश, जैसे हम मोबाइल में व्हाट्सएप पर भी बर्थडे विशेज़ लिख के केक और फूल बना देते हैं, इस तरह से इसमें भी हम सिर्फ ज़रा सा ही दिखाएंगे। फिर हम शायरी से शुरुआत कर सकते हैं जन्म दिवस पर, अगर आपको आती है तो, या हम डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, जैसे तुम जियो हज़ारों साल, साल के दिन हो पचास हज़ार। फिर हमने बताया था दिनांक लिखी जानी चाहिए और समय। दिनांक तीन मार्च 2022, समय प्रातः बारह बज के चार मिनट ए एम पर आप लिख रहे हो इसे। प्रिय बेटे राहुल, जन्म दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आप दीर्घायु हों, स्वस्थ रहें एवं सदैव सफलता की ओर अग्रसर रहें। ऐसी शुभकामनाएं देते हुए आप नीचे अपना नाम लिख देंगे। मान लीजिए लिखने वाला यहाँ रमा है तो यहाँ नाम लिख दिया गया है। इसी तरह दीपावली संदेश, दीपोत्सव बधाई संदेश है। यहाँ हमने छोटे छोटे से दो दिए बनाए हैं। यहाँ संदेश लिखा है, बॉक्स बनाया है, दिनांक और समय लिखने के बाद आप संदेश लिख देंगे। जगमग दीपों के इस पर्व में आपके जीवन में धन धान्य एवं सुख शांति का प्रकाश जगमगाता रहे। आपको सपरिवार दीपावली की शुभकामनाएं। लिखने वाले का नाम लिख देंगे, नीतू, जो भी आप हैं भेज रहे हैं उसका नाम। इसी तरह से यहाँ देखिए, ये एक सार्वजनिक संदेश है जो मुख्यमंत्री द्वारा जनता को गणतंत्र दिवस पर दिया जा रहा है। चलिए देख लेते हैं। यहाँ हमने क्योंकि गणतंत्र दिवस पर है तो एक छोटा सा झंडा बना दिया है। ऊपर लिखा है स्वतंत्रता दिवस पर शुभकामना संदेश, दिनांक, समय और बॉक्स भी बनाया हुआ है। इसके बाद हम अपना संदेश लिख देते हैं। समस्त देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर हार्दिक शुभकामनाएं। आइए आज हम सब मिलकर देश को विकास के मार्ग पर अग्रसर करने का संकल्प लें। मुख्यमंत्री। ठीक है, इसी तरह से शोक संदेश होता है। जब किसी के यहाँ कोई मृत्यु का संदेश होता है तो वो लिखा जाता है किस प्रकार, यहाँ बताया गया है। ऊपर लिखेंगे शो <coughs> शोक संदेश।
तारीख, जिस समय आप लिख रहे हैं समय, फिर अत्यंत दुख के साथ सूचित किया जाता है कि मेरी पूज्य माताजी श्रीमती सत्यवती जी का स्वर्गवास हो गया है। दिवंगत आत्मा की शांति हेतु सभा का आयोजन दिनांक 20 जनवरी 2021 को हमारे निवास स्थान प्रीत विहार दिल्ली में किया जाएगा। भेजने वाले में आप लिख सकते हैं समस्त, यानी सारा शोकाकुल परिवार, जो दुखी हो रहा है परिवार, जिसके परिवार में ये घटना घटी है, उसके लिए लिखा गया है शोकाकुल परिवार। एक इसी तरह से हम किसी की शादी की वर्षगांठ पर शुभकामना संदेश भेजना है तो इस तरह हम लिखकर भेज सकते हैं। तो आप भी इसी तरह शुभकामना संदेश या सार्वजनिक संदेश आपको दिए जाएं तो पेपर में लिखने का ढंग आपको आना चाहिए बेटा। Thank you बेटा। आप इसे लिख लिख कर अभ्यास कीजिए।